एक क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है जिसमें यह बात लिखी हुई है कि photon having wavelength 100 angstrom find out its energy in electron volt. तो देखिए, मैंने आपको अभी एक फॉर्मूला बताया था, उसमें यह बात बताया था कि अगर एनर्जी अपने को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना है तो वेवलेंथ को अगर हम 12400 से डिवाइड कर देंगे, वेवलेंथ आपको आर्मस्ट्रॉन्ग में होना चाहिए, तो एनर्जी आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मिल जाएगी। या इसके वाइसे वर्सा कर सकते हैं कि अगर मान लीजिए कि मुझे वेवलेंथ अपने को आर्मस्ट्रॉन्ग में निकालना है तो 12400 को मैं जो एनर्जी है, एनर्जी को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकाल के 12400 से डिवाइड कर दूंगा तो मुझे वेवलेंथ आर्मस्ट्रॉन्ग में आ जाएगा। तो इस वाले फॉर्मूला का अगर यूज करते हैं तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे वेवलेंथ जो है 100 आर्मस्ट्रॉन्ग दिया हुआ है, यानी 12400 को अगर मैं 100 से डिवाइड कर देता हूँ, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल हो गया, तो मुझे जो मिलेगा डेट इज 124 इलेक्ट, और यही होगा मेरा एनर्जी, यानी इसका आंसर होगा 124 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर 2। तो कितनी आसान क्वेश्चंस था और कितने आसान तरीके से आपका सॉल्व हो गया फॉर्मूला से। क्वेश्चन नंबर अपन सेकंड करते हैं। तो this one is question number second. अब क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखा जाए तो आपको फॉर्मूला सेम यूज होगा, जो आपका फॉर्मूला है वह सेम यूज होगा, बस इसमें होगा क्या कि अब आपको ये वाला फॉर्मूला यूज होगा, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन दिया हुआ है वह क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन यह दिया हुआ है कि photon having energy 310 electron volt, energy को आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दिया हुआ है और आपको वेवलेंथ निकालना है, यानी वो वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। तो यहां पर अगर अपन देखेंगे कि वेवलेंथ हमें आर्मस्ट्रॉन्ग में निकालना है तो अपन क्या करेंगे, 12400 को जो एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दिया गया है 310 से डिवाइड कर देंगे। तो इस केस में जो अपने को वेवलेंथ मिलेगा वो आर्मस्ट्रॉन्ग में मिलेगा। 0 से 0 कैंसिल हो गया, 31 इंटू 40, यहाँ पे आ गया 40 आर्मस्ट्रॉन्ग, यानी जो आंसर है वो है आपको 40 angstrom, that is option number 1। तो देख सकते हैं कितने आसान क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर अगर अपन 3 देखते हैं तो this one is question number 3। इसको भी थोड़ा ध्यान से देखिएगा कि यह क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन यह कह रहा है कि photon of wavelength 660 nanometre are emitted from 60 watt lamp, what is the number of photons emitted per second. सबसे पहले अपन क्वेश्चन देखेंगे कि यहाँ पर एक लैंप है, जैसे सपोज करिए लैंप की जगह पे मैं यहाँ पे बल्ब बोल दिया, यहाँ से जो लाइट निकल रहा है उसकी जो इंटेंसिटी है वह कितनी है, तो वो जो उसका पावर है वो पावर दिया हुआ है, तो पावर दिया हुआ डेट इज 60 वाट, 60 वाट इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, डेट इज 60 जूल पर सेकेंड, यानी इस लैंप से 60 जूल एनर्जी निकल रही है पर सेकेंड। अब ये जो एनर्जी निकल रही है वो किस फॉर्मेट में निकल रही है? ऑब्वियस सी बात है फोटॉन्स में, और एक फोटॉन्स तो होंगे नहीं, नंबर ऑफ फोटॉन्स होंगे, एन नंबर ऑफ फोटॉन्स। तो जैसे सपोज करिए कि एक की एनर्जी ई है और अगर उसको मैं एन नंबर ऑफ, जितने नंबर ऑफ फोटॉन्स है उससे अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो वही एनर्जी मुझे रिलीज होगा एक सेकेंड में, यानी N into E will be equal to 60 joule. मतलब एनर्जी एक फोटोन का निकालूंगा मैं और उसको नंबर ऑफ फोटोन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे टोटल एनर्जी निकल जाएगी जो आपको 60 जूल है। अब प्रॉब्लम यह है कि हमें जो फॉर्मूला पता है उसके हिसाब से जो एनर्जी है वह आपको किस में होना चाहिए, तो वह एनर्जी आपको होनी चाहिए, आ, यहाँ पे जूल में दिया हुआ है, इसका मतलब है हमें होनी चाहिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो या तो अपन जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट कर देते हैं या तो फिर अपन वेवलेंथ है उसको मीटर में कन्वर्ट कर देते हैं, दोनों केस में आपको आंसर आ जाएगा। तो सबसे आसान यह रहेगा कि हम लोग क्या करते हैं, एनर्जी को जो है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। तो एनर्जी अगर अपन देखेंगे तो एनर्जी आपको 60 जूल है, आपको पता है, क्या पता है कि 1 electron volt is equal to 1.6 into ten raised power minus nineteen joule, that is इसको 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट यानी 1.6 into ten raised power minus nineteen joule is equal to 1 electron volt, अपन इसको ऐसे लिखते हैं। तो 1 जूल इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो 1 joule is equal to 1 upon one point six into ten raised power minus nineteen electron volt, और अपने को निकालना है 60 जूल का, तो 60 joule is equal to 60 upon 1.6 into ten raised power minus nineteen electron volt, यानी 60 को अगर मैं 1.6 into ten raised power minus nineteen से अगर मैं डिवाइड कर दिया तो ये जो मुझे एनर्जी मिल जाएगा वो मुझे मिल जाएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। अच्छा, अपने को वेवलेंथ जो दिया हुआ वो 660 नैनोमीटर दिया हुआ। अगर 660 नैनोमीटर को हम लोग क्या करते हैं, आर्मस्ट्रॉन्ग में बदलते हैं तो कितना आ जाएगा, 6600 आर्मस्ट्रॉन्ग। मतलब हमने क्या किया है कि 1 नैनोमीटर इक्वल टू 10 आर्मस्ट्रॉन्ग, तो वो 660 नैनोमीटर इक्वल टू 660 इंटू 10 कर देंगे तो डेट इज आर्मस्ट्रॉन्ग। अब उसकी एनर्जी निकालनी है तो कैसे निकालेंगे, 12400 डिवाइडेड बाई, अ, जो दिया हुआ 6600 इंटू एन। अपने को एन निकालना है तो यहां से अगर अपन एन निकालेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये जो वैल्यू है उधर चला जाएगा, ये वैल्यू नीचे चला जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा 60 into sixty six double zero upon, ये डिनोमिनेटर में चला जाएगा तो one two four double zero into one point six into ten raised power minus nineteen. यही नंबर ऑफ फोटॉन्स की हमें रिक्वायरमेंट होगी और इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो यह वैल्यू आएगा two into ten raised to power twenty. अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो यह आएगा two into ten raised to power twenty, यानी नंबर ऑफ फोटॉन्स हमें मिल गया two into ten raised to power twenty. तो देखा आपने कितने आसान तरीके से न्यूमेरिकल सॉल्व हो रहा है, जो मैंने पढ़ाया है उसी के बेसिस पे आपको सारे न्यूमेरिकल सॉल्व हो रहे हैं। अब यहाँ पर आ जाते हैं, तो इस क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले थोड़ा ध्यान से देखिए कि a photon incident on the metal of a photoelectric work function 2 electron volt produces produce photoelectrons of maximum kinetic energy 2 electron volt, the wavelength associated with the photon is। कहने का मतलब यह है कि ये जैसे सपोज करिए मेटल सरफेस है, इस पर आपको एक फोटोन का बम्बार्डिंग हुआ, उस फोटोन की एनर्जी आपको ई है और यहाँ से इलेक्ट्रॉन आपको बाहर निकला। अब होता क्या है कि जो एनर्जी होती है वो दो जगह खर्च होती है, एक वर्क फंक्शन में और दूसरा आपको किस जगह खर्च होती है, काइनेटिक एनर्जी। यहाँ पर जनरली मैक्स इसलिए लिखते हैं क्योंकि जो सरफेस वाला इलेक्ट्रॉन है उसकी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होती है। इनर वाले इलेक्ट्रॉन की kinetic energy maximum kinetic energy नहीं होती है क्योंकि उसको इनर सरफेस से आउटर सरफेस आने में भी कुछ ऊर्जा खर्च करनी होती है, यानी उसका वर्क फंक्शन वर्क फंक्शन नहीं रहता है। वर्क फंक्शन के अलावा उसको और ऊर्जा खर्च होती है इलेक्ट्रॉन को मेटल सरफेस से बाहर निकलने के लिए, तो उस केस में आपको काइनेटिक एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन का होता है वो मैक्सिमम नहीं होता है। अब यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो वर्क फंक्शन आपको 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दिया हुआ है और maximum kinetic energy 2 electron volt, यानी यहाँ पर आपको दिया हुआ है 2 electron volt, kinetic energy maximum 2 electron volt, तो यानी एनर्जी जो फोटोन का आपको मिल रहा है that is 4 electron volt, और इसका आपको निकालना है, अ, वेवलेंथ। इसका आपको क्या निकालना है, वेवलेंथ। बिल्कुल आसान, जैसे हम लोगों ने अभी देखा, कैसे देखा, लेमडा को अपन क्या करते हैं, अ, जो इलेक्ट्रॉन एनर्जी है उसको अगर मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट में 12400 से डिवाइड कर देते हैं, जो वेवलेंथ आता है वो किसमें आ जाता है, आर्मस्ट्रॉन्ग में, और इसमें आर्मस्ट्रॉन्ग ही दिया हुआ है, यानी 4 से डिवाइड करेंगे, चार तीन बारह, चार एकम चार, तीन हजार एक सौ आर्मस्ट्रॉन्ग, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, 2। तो देखा आपने कितने आसान आसान सवाल इसके बनते हैं, और मैंने जो आपको पढ़ाया है उससे आपको सारे क्वेश्चंस आपको बहुत इजी वे में सॉल्व हो जा रहे हैं। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 4। अब क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं। This one is the question number 5। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर 5 को एक बार पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 क्या कहता है <coughs> कि the photoelectric work function of a metal is 1 electron volt, light of wavelength lambda is equal to 3000 angstrom fall on it, the velocity of emitted photoelectron approximate is approximately. देखिए एक साथ क्वेश्चन पढ़ेंगे ना तो आपको समझने में दिक्कत जाएगी। हम लोग क्या करते हैं, पार्ट पार्ट करके क्वेश्चन पढ़ते हैं, पढ़ने का यही तरीका है। इसमें सबसे पहले देखो क्या लिखा हुआ, वर्क फंक्शन दिया हुआ है। सबसे पहले आपको जो भी फॉर्मूला पता है, और एक ही फॉर्मूला होता ही है इसमें, ई इज इक्वल टू में फॉर्मूला तो और भी होते हैं, पर यहाँ पर जो दिख रहा है इंपॉर्टेंट वो यही वाला फंक्शन दिख रहा है कि energy is equal to work function into kinetic energy maximum. तो इसमें ये लिखा हुआ है कि photoelectric work function of a metal is 1 electron volt, यानी इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, आ, मेटल का आपको वर्क फंक्शन दिया हुआ है 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और light of wavelength lambda equal to 300, uh, angstrom falls on it, यानी आपको ये ई भी निकल जाएगा। ई कैसे निकलेगा, वही बात है, ई को अगर आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना है तो 12400 से वेवलेंथ जो है आपको आर्मस्ट्रॉन्ग से डिवाइड कर दीजिए। तो डिवाइड करेंगे तो देखिए क्या आता है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, तीन एकम तीन, ये दस हो जाएगा, और तीन तिहाई, तीन से काट रहे हैं, तीन चार चार, चार ते बारह, और ये तीन एकम तीन, ये लगभग आपको आ जाएगा। यहाँ पर अगर आप इसको निकालिएगा तो यह आ रहा है लगभग 4.1 अप्रोक्सीमेट ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो ये आपको आ जाएगा लगभग 4.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, अब इसको उठा के आप यहाँ पे डाल दीजिए तो एनर्जी आपको कितना आ गया, 4.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यानी काइनेटिक एनर्जी आपको निकालना है तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा, तो काइनेटिक एनर्जी यहीं पे रहने दीजिए और इसको इधर ले जाइए, तो ये हो गया 4.1 माइनस वन that is 3.1 electron volt. ये आपको हो गया काइनेटिक एनर्जी मैक्स। ठीक है, अब आपको वेलोसिटी निकालना है तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आप अप्लाई कर दीजिए, वेलोसिटी निकल जाएगा। तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है half into mass of electron, जो भी इलेक्ट्रॉन की बात करें electron into velocity the whole square is equal to 3.1 electron volt. लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि जो मुझे मास पता है वह मुझे एसआई यूनिट में पता है, जबकि ये एनर्जी का एसआई यूनिट नहीं है। तो मैं एनर्जी का एसआई यूनिट खोजूँगा तो एनर्जी का एसआई यूनिट क्या होता है, तो एनर्जी का जो एसआई यूनिट होता है that one is joule. अब ये जो 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलने का क्या तरीका है, देखिए बहुत सिंपल सा है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट को अगर जूल में बदलना है, फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, वो सिंपल सा है, 1.6 point six into ten raised power minus nineteen joule is equal to one electron volt. ठीक है, अब आपको क्या करना है, यहाँ, यहाँ पे लिख देता हूँ is equal to one electron volt. अब आपको क्या करना है, आपको 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलना है, यानी 3.1 electron volt is equal to 3.1 into one point six into ten raised power minus nineteen joule. कहने का मतलब यह है कि जब इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करते हैं तो कुछ नहीं करना है, 1.6 point six into ten raised power minus nineteen से गुना कर देना। तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन वोल्ट है लेकिन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मेरा काम नहीं चलेगा, मुझे जूल चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, 1.6 point six into ten raised power minus nineteen से मैंने गुना कर दिया, अब मेरा जूल आ गया। अब ये मास ऑफ इलेक्ट्रॉन और 2 है वो उस तरफ ले जाऊंगा, तो यहाँ पे हो जाएगा 2 और यहाँ पे हो जाएगा मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको पता है क्या होता है, हाँ पता है क्या होता है, mass of electron equal to nine point one into ten raised power minus thirty one K G. इसको इसमें पुट करेंगे और वेलोसिटी का स्क्वायर हटाएंगे तो अंडर रूट आएगा, और इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये जो वैल्यू आएगी वह आएगी ten raised to power six metre per second. चूंकि मैं ये न्यूमेरिकल पहले कर चुका हूं तो मुझे आंसर पता है, पर जो करने का तरीका है वो मैंने आपको बहुत सिंप्लीफाइड वे में बताया है, और आपने ये अभी देखा भी कि ये सबसे हार्डेस्ट क्वेश्चन है जो पूछा जा सकता है इस चैप्टर से। बहुत इजी इजी न्यूमेरिकल्स बनते हैं इस चैप्टर के लेक्चर्स को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप इस चैप्टर के लेक्चर को लास्ट तक देखते हैं तो आप मान के चलिए कि आपका एक क्वेश्चन, अ, मिनिमम, और मे भी हो सकता है आपको दो क्वेश्चन जेई या neet में कंफर्म है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या लिखा हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिखा हुआ है कि the kinetic energy of photo electrons ejected from a metal surface by light of wavelength 2000 angstrom ranges from zero to this, the stopping potential will be. ठीक है, देखिए स्टॉपिंग पोटेंशियल जो पूछ रहा है उसका सबसे पहले अपन फॉर्मूला देखेंगे। तो जो स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालने का मैंने आपको तरीका बताया था, बहुत सिंपल सा तरीका बताया था। मैंने आपको यही बताया था कि आपको करना क्या होगा कि काइनेटिक एनर्जी को आप डालना इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, किसी भी तरीके से काइनेटिक एनर्जी को आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकाल लेना और उसको इलेक्ट्रॉन से डिवाइड कर देना, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएगा, जो बचेगा वही आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल होगा। स्टॉपिंग पोटेंशियल ऐसे ही निकालते हैं, बाकी उसकी अलग मीनिंग है, उसको मैंने आपको कॉन्सेप्ट में समझाया है, उसको देखिएगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो आपका काइनेटिक एनर्जी कितना दिख रहा है, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। तो ये जो वेवलेंथ दिया हुआ है ना, इसका कोई यूज नहीं है। कभी-कभी क्वेश्चन में एक्स्ट्रा डाटा दिया रहता है आपको कंफ्यूज करने के लिए। आप बस अपने कॉन्सेप्ट पे ध्यान रखना कि मुझे निकालना क्या है। तो मुझे निकालना है स्टॉपिंग पोटेंशियल, और स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालने के लिए मुझे क्या चाहिए, काइनेटिक एनर्जी, जो मैक्स, जो काइनेटिक एनर्जी मैक्स आपको यहाँ पर दिया हुआ है। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी मतलब ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होना चाहिए। कैसे पता चले, यही है, ये तो लिखा हुआ है ना, ranges from zero to this, मतलब यही मैक्सिमम हुआ ना। तो अपन क्या करेंगे, 3.2 point two into ten raised power minus nineteen joule को अपन कन्वर्ट करेंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। और आपको पता है कि जो जूल होता है उसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करने का क्या तरीका है, सिंपल सा तरीका है, उसको आप यूनिटरी मेथड भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको पता है 1.6 point six into ten raised power minus nineteen joule is equal to one electron volt. मतलब आप ये समझ सकते हैं कि पांच रुपये में एक कुर्सी मिलता है, तो मुझे यह निकालना है कि 20 रुपये में कितना कुर्सी मिलेगा। तो सबसे पहले मैं एक रुपये में देखूंगा कितना कुर्सी मिलेगा, तो one upon five unitary method जैसे हम लोग पढ़ते हैं, तो इतना joule is equal to one electron volt, तो वन जूल इज इक्वल टू हो जाएगा one upon one point six into ten raised power minus nineteen, ये हो गया आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और आपको जो निकालना है that is three point two into ten raised power minus nineteen joule. तो अपन जैसे मान लीजिए बीस रुपए में कितना कुर्सी, तो कैसे निकालते हैं, one upon five divided by twenty, तो यह कितना आ गया, पांच एकम पांच चार, यानी चार कुर्सी। तो वैसे ही यहाँ पर जो होगा, तो ये जो वैल्यूज है यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाती है, तो यहाँ पे आ जाएगा one upon one point six into ten raised power minus nineteen into three point two into ten raised power minus nineteen, और यह जो आएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। आप देख सकते हैं ten raised power minus nineteen से ten raised power minus nineteen cancel हो गया, और इसको अगर इससे कैंसिल करेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस, that is to आ गया। पॉइंट पॉइंट हटाएंगे तो दस ऊपर नीचे दोनों डिवाइड हो जाएगा, तो उसका कोई मतलब ही नहीं। तो यहाँ पे आपको आ गया दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी यहाँ पर आपको आ जाएगा सीधा सीधी दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को आप बस इलेक्ट्रॉन से डिवाइड कर दो, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन खत्म, मतलब आपको आ गया दो वोल्ट, और दो ही वोल्ट आपका क्या है, आंसर है जो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर वन में। आपने देखा कितने आसान तरीके से बड़े-बड़े न्यूमेरिकल आप सॉल्व कर पा रहे हैं, सिर्फ मेरे थ्योरीज को अच्छे से, अ, देख के, और इतने अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स आपको सॉल्व हो रहे हैं।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन को पहले कर लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर सेवन यह कहता है कि the work function of substance is four electron volt, the longest wavelength of light that can cause photo electric emission from the substance approximately is. देखो सबसे पहले क्वेश्चन को समझना जरूरी है। ये रहा आपका मेटल सरफेस, इस मेटल सरफेस पे आपको फोटॉन्स फॉल होता है और ये जो फोटॉन्स फॉल होता है तो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने के लिए एक ऊर्जा को खर्च करना पड़ता है, जिसको हम लोग करते हैं वर्क फंक्शन। एनर्जी दो जगह खर्च होती है, वर्क फंक्शन और आपको काइनेटिक एनर्जी में, ठीक है। अब ये जो वर्क फंक्शन होता है उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो वेवलेंथ होता है उसको हम लोग बोलते हैं that is threshold, threshold wavelength. और यही मैक्सिमम वेवलेंथ है जिससे देखो एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में क्या अंतर होता है। अगर एनर्जी बढ़ेगा, energy is directly proportional to frequency, but energy is inversely proportional to wavelength. यानी वेवलेंथ जब बढ़ता है तो एनर्जी कम होती है, लेकिन मेरे को एनर्जी इतना चाहिए, यानी मेरे को वेवलेंथ जो है वह आपको एक मैक्सिमम चाहिए, यानी उससे नीचे वाला तो जरूर निकल जाएगा पर उससे, अ, जो मैक्स उससे ऊपर वाले से नहीं निकलेगा। मतलब जैसे मान लीजिए वही बात लिखा लॉन्गेस्ट वेवलेंथ, मतलब longest wavelength that is corresponding to the threshold wavelength. तो आपसे जो पूछा जा रहा है वो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ पूछा जा रहा है, और थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होता है? The longest wavelength corresponding to the work function, यानी लॉन्गेस्ट वेवलेंथ जिस वेवलेंथ का अगर फोटोन मेटल सरफेस पे फॉल करे तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाए, उसे हम लोग थ्रेशोल्ड वेवलेंथ बोलते हैं, और वही आपको यहाँ पर निकालना है। और इतना आसान तरीके से आपको वर्क फंक्शन दिया हुआ है। कहने का मतलब यह है कि वर्क फंक्शन के कॉरस्पॉन्डिंग आपको वेवलेंथ निकालना है। तो वेवलेंथ का हमको पता है कि वेवलेंथ अगर हमारा आर्मस्ट्रॉन्ग में आ जाएगा, अगर हम लोग 12400 से कोई एनर्जी जो दिया हुआ है उस इलेक्ट्रॉन वोल्ट में उसको डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पे चार से डिवाइड करूँगा, चार एकम चार ते बारह, चार एकम चार, लगभग थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड, यानी थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड आर्मस्ट्रॉन्ग आ गया। लेकिन यहाँ पे आर्मस्ट्रॉन्ग नहीं दिया हुआ, नैनोमीटर दिया हुआ है, तो आपको क्या करेंगे, दस से डिवाइड कर दीजिए तो नैनोमीटर आ जाएगा, that is तीन सौ दस नैनोमीटर। तो देखा कितनी आसान सवाल आपको पूछा गया, थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को थोड़ा अच्छे से समझिएगा। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जो होता है उससे ज्यादा की फ्रीक्वेंसी अगर हुई तो एनर्जी और ज्यादा होगी। मिनिमम आपको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की इक्विवेलेंट एनर्जी होनी चाहिए। तो यह इसका मतलब ये है कि वो फ्रीक्वेंसी आपको मिनिमम है, उससे नीचे में तो वर्क फंक्शन अ, अचीव नहीं होगा। उसके नीचे अगर फ्रीक्वेंसी रहेगी तो आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं होगा। लेकिन वेवलेंथ में उल्टा हो जाता है, वेवलेंथ मैक्सिमम रहता है, उसके नीचे का अगर वेवलेंथ में जाओगे तो एनर्जी बढ़ेगी, वेवलेंथ नीचे गए एनर्जी ऊपर गए। तो वेवलेंथ मैक्सिमम कितना रखे ताकि एनर्जी वो वर्क फंक्शन के बराबर मिल जाए, क्योंकि उसके नीचे आऊँगा तो एनर्जी वैसे भी ज़्यादा मिल जाएगा तो मेरा तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो जाएगा, लेकिन उसके ऊपर जाऊँगा तो एनर्जी आपको कम मिलेगी, तो उस केस में आपको फोटो एनर्जी जो है वर्क फंक्शन के इक्विवेलेंट नहीं मिलेगी। इसका मतलब यह है कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं होगा। तो यह हो गया आपको क्वेश्चन नंबर सेवन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये देखिए क्वेश्चन कितनी इजी दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह आपको दिया हुआ है कि a metal of work function four electron volt is expose to a radiation of wavelength one forty into ten raise power minus nine metre, then the stopping potential develops by it. देखिए स्टॉपिंग पोटेंशियल का मैंने आपको शुरू से ही यही बात बोला है कि अगर आपको स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालना है तो आप निकालो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, और उसको भी आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालो और उसमें से कुछ मत करो, इलेक्ट्रॉन को डिवाइड कर दो, बात खत्म, वही आपको आ जाएगा स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो हमको एक बात तो कंफर्म हो गया कि मुझे जो निकालना है वो निकालना है काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। अब यहाँ पर मेटल का वर्क फंक्शन दिया हुआ है और वेवलेंथ दिया हुआ है। अगर वेवलेंथ दिया हुआ है तो इसका मतलब यह है कि मैं निकाल सकता हूं, क्या निकाल सकता हूं, मैं निकाल सकता हूं एनर्जी, क्योंकि एनर्जी इज इक्वल टू होता है work function plus kinetic energy max. और अगर मान लो कि मुझे यह तो दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं। अब मुझे ये निकालना है ई, अगर मैं ई निकाल दिया तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम आएगा, उसमें से इलेक्ट्रॉन बस हटा दूँगा, बात खत्म, वही मेरा स्टॉपिंग पोटेंशियल आ जाएगा। अब यहाँ पर सवाल यह आती है कि एनर्जी जो है वो कैसे निकलेगा, तो एनर्जी का वही फॉर्मूला लगाएँगे। एनर्जी को अपन क्या करेंगे, बारह हजार चार सौ से वेवलेंथ जो है उसको आर्मस्ट्रॉन्ग में पुट कर देंगे तो आपको एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर अपन देख रहे हैं तो वेवलेंथ जो है हमें वो आपको मीटर में दिया हुआ है, वह दिया हुआ है one forty into ten raised power minus nine metre. अगर इस वेवलेंथ को मैं आर्मस्ट्रॉन्ग में बदल दूँगा और उस आर्मस्ट्रॉन्ग के वेवलेंथ को यहाँ पे पुट करूँगा तो मुझे एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा, और उसको मैं यहाँ पे पुट करूँगा तो मुझे kinetic energy maximum electron volt में आ जाएगा, मैं उससे इलेक्ट्रॉन निकाल दूँगा, अपने को स्टॉपिंग पोटेंशियल आ जाएगा। अब यहाँ पर सवाल यह आता है कि ये वेवलेंथ जो है इसको मैं मीटर में से आर्मस्ट्रॉन्ग में कैसे बदलूँगा। सबसे पहले आप इसको ऐसे लिखिए one four double zero into ten raise to power minus ten metre. आप इस तरीके से लिख सकते हैं क्योंकि एक टेन मैंने यहाँ पे बढ़ाया, उसी तरीके से मतलब दस से मैंने क्या किया यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया और दस से डिवाइड कर दिया, जो डिवीजन है वो यहाँ पे आ जाएगा तो माइनस टेन हो जाएगा, मल्टीप्लीकेशन इधर जाएगा तो ये हो जाएगा। और इसको अगर मैं one four double zero into ten raised power minus ten को अगर मैं ten raised power minus ten से डिवाइड कर दूँगा तो यह जो वेवलेंथ है ना यह मेरा कन्वर्ट हो जाएगा आर्मस्ट्रॉन्ग में। Ten raised power minus ten से ten raised power minus ten cancel हो गया, यानी यहाँ पे बना one four double zero angstrom. अब इसको उठा के आप इसमें पुट कर दीजिए तो यह आ जाएगा one two double zero into one four double zero और यह जो होगा अगर इसको सॉल्व करेंगे तो यह कितना आ जाएगा, इसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो 124 डिवाइडेड बाई 14, यह आपको आएगा लगभग लगभग 8.86 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। मैं इसलिए पहले बता दे रहा हूं क्योंकि मैं ये न्यूमेरिकल्स किया हुआ हूं, लेकिन आप खुद से इसको सॉल्व करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे। अभी मैं करूंगा तो आपका टाइम खराब होगा, ठीक है, तो इसलिए मैं अभी नहीं कर रहा हूं। ये हो गया काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। अब काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम अगर देखेंगे तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम मेरा कितना आ गया, वो आ गया 8.86 माइनस 4, दैट इज कितना आ गया 4.86 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यह आ गया आपको काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। अब मुझे क्या निकालना है, स्टॉपिंग पोटेंशियल, तो बस 4.86 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को इलेक्ट्रॉन से डिवाइड कर देंगे तो इलेक्ट्रॉन गायब हो जाएगा, यानी आंसर हो जाएगा 4.86 वोल्ट। अब देखिए इसमें कौन सा है, this one is option number 3। तो देखा आपने कितने आसान तरीके से आपको न्यूमेरिकल सॉल्व हो रहे हैं dual nature of matter and radiations के, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं, that is question number 9। अगर क्वेश्चन नंबर 9 को देखें तो क्वेश्चन नंबर 9 में अगर अपन देखते हैं कि क्वेश्चन क्या कहता है, तो क्वेश्चन यह है कि, कि the photo electric threshold wavelength of a tungsten is 2300 angstrom, यानी थ्रेशोल्ड वेवलेंथ दिया हुआ है, यानी लेमडा नॉट दिया हुआ है, दैट इज 2300 आर्मस्ट्रॉन्ग। इसके कॉरस्पॉन्डिंग अगर मैं एनर्जी निकालूंगा ना तो वो आएगा मेरा वर्क फंक्शन, ठीक है। The energy of electrons ejected from the surface in ultraviolet light of wavelength 1800 angstrom incident on it is. कहने का मतलब यह है, देखिए ध्यान से समझिए, यह आपको मेटल सरफेस है, इस मेटल सरफेस पे मैंने एक वेवलेंथ दैट इज 1800 आर्मस्ट्रॉन्ग का एनर्जी, अ, वेवलेंथ का फोटोन मैं फॉल, फॉल करा रहा हूं, तो आपको पता है कि एनर्जी रिलीज होगी और यह एनर्जी जो है वो दो जगह खर्च होगा, वर्क फंक्शन और ये काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम पे। तो अपने को ये काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू निकालनी है। वर्क फंक्शन मैं यहाँ से निकालूंगा, एनर्जी मैं यहाँ से निकालूंगा, दोनों को मैं पुट करूंगा, वही वाला फॉर्मूला यूज करूंगा। तो मान लीजिए कि मुझे वर्क फंक्शन निकालना है तो कैसे करूंगा, 12400 डिवाइडेड बाई जो दिया हुआ है 2300, अभी आर्मस्ट्रॉन्ग में पुट कर रहा हूं तो यहाँ पर जो मेरा आंसर आएगा वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगा। तो यह आपको आएगा लगभग लगभग 5.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। इसकी बात किया जाए, किया जाए तो यहाँ पे एनर्जी मैं निकाल रहा हूँ, फिर उसी तरीके से 12400 और डिवाइडेड बाई जो वेवलेंथ है डेट इज 1800, और यह जो एनर्जी आएगा वो भी आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगा और यह आपको आ रहा है डेट इज 6.9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। चूंकि ये क्वेश्चन मैं पहले किया हुआ हूँ इसलिए मुझसे सब याद है, आप चाहें तो इसको खुद से कीजिएगा। तो एनर्जी की जगह पे आप 6.9 पुट करेंगे, वर्क फंक्शन की जगह पे आप 5.4 पुट करेंगे और ये दोनों मिलके हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। आपको निकालना है काइनेटिक एनर्जी, तो दिस माइनस दिस, तो 6.9 माइनस 5.4 that one will be equal to kinetic energy maximum. इसी की वैल्यू आपको पूछी गई है।
लेकिन आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है कि the energy of electrons ejected from the surface in ultraviolet light of wavelength is this, the photoelectric threshold wavelength of tungsten is this. ठीक है, तो इसको अगर अपन सब्सट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ गया, 9 में से 4 गया 5 और 6 में से 5 गया 1, डेट इज अपना आंसर आ गया 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यूनिट लिखना मत भूलिएगा, ये आपका काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम जो आपको आया ऑप्शन नंबर 1। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 9। देखा आपने कितने आसान तरीके से ये सारे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अपना, अ, क्वेश्चन नंबर 10। ये रहा क्वेश्चन नंबर 10। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा समझिए, ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन यह लिखा हुआ है कि the intensity of incident radiation on a photocells increases to the, uh, to 4 times then the number of photo electrons emitted per second will be. कहने का मतलब यह है कि ये रहा आपको मेटल सरफेस, मतलब ये रहा मेटल, और यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, फोटॉन्स की बम्बार्डिंग कर रहे हैं। और इसमें लिखा हुआ है कि intensity of incident radiation on a photocell increase to the 4 times, मतलब 4 गुना क्या हो जा रहा है, बढ़ जा रहा है। तो जैसा कि अपने को पता है कि intensity is directly proportional to the number of photons. Intensity का मतलब क्या होता है, इंटेंसिटी का मतलब ही होता है नंबर ऑफ फोटॉन्स। आ, आप बोले कि इंटेंसिटी का मतलब यह तो नहीं होता है। देखिए इंटेंसिटी का मतलब होता है एनर्जी पर यूनिट एरिया, ठीक है। और एनर्जी जो होता है, जैसे मान लो एनर्जी एक का तो नहीं निकाल रहे हैं, टोटल का निकाल रहे हैं, तो टोटल का एनर्जी अपन करेंगे एन इंटू एक का एनर्जी ई अपॉन एरिया। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो यहाँ पर जो एन की वैल्यू आ रही है वो इंपॉर्टेंट है, that is number of photons. यानी अगर intensity is directly proportional to number of photons, और इंटेंसिटी को अगर मैं 4 गुना कर दिया, यानी नंबर ऑफ फोटॉन्स भी जो होगा वो भी आपको 4 गुना हो जाएगा। यानी इसका आंसर जो होगा डेट इज क्वाड्रिपल्ड। क्वाड्रिपल्ड का मतलब होता है 4 गुना, 4 गुना किया जाना, ठीक है। तो यह हो गया क्वेश्चन नंबर 10। अपन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डेट इज क्वेश्चन नंबर 11। अब इस क्वेश्चन को देखिए, सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या कहता है, तो क्वेश्चन कहता है कि the energy of a photo electron is 10 electron volt, the momentum of photon is. हाँ, इस टाइप का क्वेश्चन अभी तक हम लोगों ने नहीं किया है, तो इसको हम लोग अभी करेंगे कि देखिए जब आपको एनर्जी दिया हो और मोमेंटम निकालना हो, तो मोमेंटम किसी भी फोटॉन के निकालने के लिए एनर्जी को आप सिर्फ सी से डिवाइड कर दीजिए। सी क्या हुआ, सी इज इक्वल टू होता है स्पीड ऑफ लाइट, जिसकी वैल्यू कितनी होती है, लाइट की स्पीड सबको पता है, वो होता है eight into ten raise to power eight, वो लिख दिया three into ten raise to power, यह होता है three into ten raise to power eight metre per second, यह होता है three into ten raise to power eight metre per second.
अब यहाँ पर जो सी है उसको हम लोग ई की जगह पे लिखेंगे, तो यहाँ पर ई है आपको 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और यहाँ पर सी जो है वो 3 into ten raised power eight metre per second. अब यहाँ पे गड़बड़ यह है कि ऊपर में एनर्जी जो है वो आपको एसआई यूनिट नहीं है, जबकि नीचे में जो मीटर पर सेकेंड है वो एसआई यूनिट है, और मोमेंटम की जो वैल्यू का जो ऑप्शंस भी दिया गया वो भी एसआई यूनिट में दिया गया, क्योंकि momentum is equal to mass into velocity. Mass का यूनिट आपको केजी हो गया और वेलोसिटी का हो गया मीटर पर सेकेंड, यानी केजी मीटर पर सेकेंड। इसका मतलब यह है कि एनर्जी है उसको मुझे बदलना होगा SI unit, that is energy का एसआई यूनिट जो होता है वो जूल। अब अपन जानते हैं कि 1 electron volt is equal to 1.6 into ten raised power minus nineteen electron, uh, nineteen joule. यहाँ पे अपने को 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट निकालना है, तो इसको मैं क्या करूंगा, 10 से गुना कर दूंगा, तो यहाँ पे आ जाएगा 10 into 1.6 into ten raised power minus nineteen joule. यानी ये जो आपको आ जाएगा ये हो जाएगा 16, पॉइंट को ये हटा दीजिए, नीचे 10 हो जाएगा, 10 से 10 कैंसिल कर दीजिए, यानी 16 into ten raised power minus nineteen joule. अब इसको उठा के आप यहाँ पे पुट करेंगे तो यहाँ पे टोटल कितना आ जाएगा, तो इसको मैं अलग कलर से लिखता हूँ, ये हो जाएगा 16 into ten raised to power minus nineteen joule divided by 3 into ten raised to power eight metre per second. यानी यह वैल्यू जो आपको आएगी अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो यह आपको आएगा 5.33 into ten raised to power minus twenty seven K G metre per second. मैंने इसको चूंकि सॉल्व किया है, आप इसको घर पे सॉल्व करेंगे, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको यही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर 3। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 11। अगर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, डेट is question number ये, तो इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि इस, ये क्या पूछ रहा है क्वेश्चन। तो देखिए क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है कि the de Broglie wavelength of an electron is 2 angstrom, its momentum will be. कहने का मतलब यह है कि मुझे डी ब्रॉगली वेवलेंथ जो है वह दिया गया है और मुझसे मोमेंटम पूछ रहा है। तो सबसे पहले डी ब्रॉगली वेवलेंथ और मोमेंटम में क्या रिलेशन है, तो रिलेशन ये है कि लेमडा इज इक्वल टू होता है H upon P. De Broglie साहब ने बताया था कि किसी भी मैटर का आप चाहें तो आप वेवलेंथ निकाल सकते हैं, और उसका वेवलेंथ निकालने का सिंपल सा तरीका ये है कि प्लैंक्स कांस्टेंट को उसके वेवलेंथ से डिवाइड कर दीजिए, तो उसका, अ, अ, प्लैंक्स कांस्टेंट को उसके मोमेंटम से डिवाइड कर दिए तो उसका वेवलेंथ आ जाएगा। अच्छा, हमको यहाँ पे मोमेंटम निकालना, तो मैं वेवलेंथ क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा, यानी P को ऊपर ले जाऊंगा, लेमडा को नीचे ले जाऊंगा, तो यानी ये फॉर्मूला जो मेरा बन जाएगा वो बन जाएगा P is equal to H upon lambda. अब ये h की वैल्यू जो है मुझे एसआई यूनिट में पता है, that is 6.6 into ten raised power minus thirty four joule second. यानी कहीं ना कहीं वेवलेंथ भी मुझे एसआई यूनिट में लगाना होगा, लेकिन यहाँ पे वेवलेंथ जो है वो आर्मस्ट्रॉन्ग में दिया हुआ है। लेंथ का जो एसआई यूनिट आर्मस्ट्रॉन्ग नहीं होता है, लेंथ का एसआई यूनिट आपको मीटर होता है। यानी वेवलेंथ जो आपको लिखा हुआ है 2 आर्मस्ट्रॉन्ग, इसको आपको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको करना क्या होगा, कुछ नहीं करना होगा, टेन रेस टू पावर 10 से मल्टीप्लाई करना होगा।
उस केस में आपको ये जो वेवलेंथ है यह कन्वर्ट हो जाएगा ten raised power minus ten से, ten raised power minus ten से मल्टीप्लाई करना होगा, तो उस केस में यह जो वेवलेंथ है यह कन्वर्ट हो जाएगा आपको आ, मीटर में। तो इसको हम लोगों ने मीटर में कन्वर्ट कर लिया। अब इसको यहाँ पे क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे two into ten raised power minus ten metre. अब इसको जब अपन सॉल्व करेंगे तो यह वैल्यू अपना कितना आ जाएगा, ये वैल्यू आपको आएगा three point three one into ten raised power minus twenty four. कुछ नहीं करना है, इसको बस डिवाइड कर दीजिए। इसको आप सामने से देख सकते हैं, दो को इससे डिवाइड करेंगे तो थ्री पॉइंट थ्री आ गया, और इसको अगर ऊपर ले जाएंगे तो प्लस फोर हो जाएगा, यानी होगा क्या, प्लस टेन हो जाएगा। तो यह प्लस टेन जो हो जाएगा तो उस केस में कितना हो जाएगा, three point three into ten raised power minus thirty four और प्लस टेन। यह प्लस टेन कैसे हुआ, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ten raised to power minus ten, तो जब इसको आप ऊपर ले जाएंगे, जब भी अपन नीचे वाले टर्म को ऊपर ले जाते हैं या ऊपर वाले टर्म को नीचे ले आते हैं तो पावर पे जो साइन होता है ना वो चेंज हो जाता है। इसको अगर मैं ऊपर ले जाऊंगा ना तो ये हो जाएगा ten into ten raise to power ten, हाँ टेन तो कहाँ से आया, टेन रेस्ट पावर टेन आ जाएगा। अब ये टेन रेस्ट पावर जो टेन आ जाएगा और यहाँ पे लिखा हुआ ten raised power minus thirty four, होता क्या है कि जब बेस सेम होता है तो पावर्स जुड़ जाते हैं, तो सेम बेस लिख के मैंने दोनों के पावर्स को जोड़ दिया, ten raised to power minus thirty four plus ten, और यहाँ पर जो आपको आया वह वैल्यू कितना आया, वह वैल्यू आया three point three into ten raised to power minus twenty four, और यही आपका हुआ मोमेंटम। और यह किस में दिया हुआ है, यह दिया हुआ ऑप्शन नंबर टू में। तो यह बन गया आपको क्वेश्चन नंबर बारह। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसको हम लोग देखेंगे, that is question number तेरह। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन को समझने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि hydrogen atom moving with a velocity of three metre per second absorbs a photon in a motion and stop. मतलब वो क्या कर रहा है कि जो हाइड्रोजन एटम है वह थ्री मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से मूव कर रहा है और वो एक फोटॉन्स को एब्जॉर्ब करके रुक जा रहा है। If the mass of the hydrogen atom is this, the wavelength associated with the photons are, यानी आपको उस फोटॉन्स का वेवलेंथ निकालना है, तो वेवलेंथ अपन कैसे निकालेंगे। तो देखिए अपने को पता है कि जो वेवलेंथ होता है वो कैसे निकाल सकते हैं। तो वेवलेंथ अगर डी ब्रॉगली वेवलेंथ अपन अप्लाई करेंगे तो लेमडा is equal to होता है एच अपॉन पी, इसको आप लिख सकते हैं H upon mass into velocity. अगर एटम की सबसे पहले अगर अपन वेवलेंथ की बात करें तो एटम का मास कितना है तो वो दिया हुआ है that is one point six seven into ten power minus twenty seven K G, और उसकी वेलोसिटी भी दिया हुआ है three into three metre per second, और उसको एच से अपन डिवाइड करेंगे। एच मतलब क्या होता है, प्लैंक्स कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती है six point six into ten raised power minus thirty four joule second. यह हो गया आपको एच की वैल्यू। मास की वैल्यू देखेंगे तो मास आपको कितना हो गया, मास हो गया आपको one point six seven into ten raised power minus twenty seven K G है तो के जी ही आपको ऐसा यूनिट होता है, तो यह आपको के जी हो गया। और इनटू वेलोसिटी देखा जाए तो यह लिखा हुआ है थ्री मीटर पर सेकेंड, और मीटर पर सेकेंड ही आपको ऐसा यूनिट होता है। अगर इस कैलकुलेशन को आप सॉल्व करेंगे तो आपको कितना वैल्यू आ जाएगा, अपने को आ जाएगा 1320 आर्मस्ट्रॉन्ग, यानी यह वाला अपना आंसर हो गया। यह हुआ क्वेश्चन नंबर 13। ये क्वेश्चन को मैंने पहले किया हुआ है इसलिए मैं डायरेक्ट आंसर लिख दिया, आप इसको कैलकुलेट करना, आपको आंसर वही आएगा।